हेलो एवरीबॉडी, क्या हाल है जी आप सबके? सब कुशल मंगल। आ, बेटा कल 26 तारीख को एक अनाउंसमेंट आया CA इंस्टीट्यूट की तरफ से कि एग्ज़ाम्स CA इंस्टीट्यूट के जो एग्ज़ाम्स मई 2021 के लिए हैं वो 5 जुलाई से स्टार्ट होंगे। और ये मैसेज या ये नोटिफिकेशन आते ही कुछ स्टूडेंट्स के मैसेजेस आए, कॉल्स आए कि सर 5 तारीख से, 5 जुलाई से एग्ज़ाम्स का अनाउंसमेंट हो गया है, क्या एग्ज़ाम्स होंगे नहीं होंगे? तो इसके ऊपर चर्चा थोड़ी सी हम लोग करें, थोड़ा सा डिस्कशन हम लोग करें। आप लोगों ने बहुत सारे वीडियोस अभी तक देखे होंगे, सुने होंगे। उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोगों ने अपनी कुछ ओपिनियंस भी बना ली होंगी। एक ओपिनियन मेरी तरफ से भी, एग्ज़ाम्स होने चाहिए या नहीं होने चाहिए, मैं उसको बस एक बात ये बोलूँगा कि एग्ज़ाम्स हो तो ऐसे माहौल में हो कि जहाँ पे सब ठीक ठाक रहे, सब ठीक रहे, सब सेफ रहे। आ, बहुत सारे स्टूडेंट्स का यहाँ पे ये कहना है सर केसेस कम हो रहे हैं तो चांसेस हैं कि हम लोग सब ठीक रहेंगे। आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि केसेस कम हो रहे हैं। जो केसेस आज से शायद 15 दिन पहले, 20 दिन पहले 4 लाख के आसपास जा रहे थे, वो अब कम हो गए हैं। मेरे को ध्यान आता है कि 24 तारीख को 2 लाख से कम केसेस थे, लेकिन उसके बाद 25 तारीख और 26 तारीख को फिर केसेस 2 लाख से ज़्यादा हो गए। आप ऐसे देख रहे हैं कि केसेस 4 लाख के मुकाबले में कम हो गए, लेकिन किसी भी, किसी भी समझदार व्यक्ति से अगर आप बात करेंगे तो वो आपको बताएगा कि ये 2 लाख से ज़्यादा के जो केसेस आ रहे हैं ये अपने आप में बहुत ज़्यादा है, ये बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा केसेस हैं। इसके साथ साथ में अभी तक ये केसेस हमारे कंट्रोल में इस वजह से हैं क्योंकि बहुत सारे शहर अक्रॉस इंडिया ऐसे हैं जो या तो कंप्लीट लॉकडाउन में है या पार्शियल लॉकडाउन में है। दिल्ली की बात करता हूँ, दिल्ली पार्शियल लॉकडाउन में है, इस वजह से केसेस कम हैं। अगर यही लॉकडाउन खुल जाता है और गैदरिंग्स अलाउ कर दी जाती हैं, जैसे कि एग्जामिनेशन गैदरिंग्स अलाउ कर दी जाती हैं, तो दिक्कत, दिक्कतें बढ़ेंगी, बहुत ज़्यादा बढ़ेंगी। CA इंस्टीट्यूट का अनाउंसमेंट 5 जुलाई वाला, मेरे को ऐसा लगता है कि this announcement has been made bit too early. They could have waited, they should have waited for first of June. Why I am saying first of June is because first of June को सीबीएसई ने अपने 12th क्लास के बोर्ड एग्जामिनेशंस के लिए अनाउंसमेंट करनी है। गॉड फॉरबिड अगर वो कैंसिल हो जाते हैं एग्जाम्स, जो कि अभी तक कंफर्म नहीं है, मान लीजिए अगर फर्स्ट जून के अनाउंसमेंट में बोर्ड एग्जामिनेशंस कैंसिल हो जाते हैं तो CA इंस्टीट्यूट की भी हिम्मत टूटेगी। तो पहले अनाउंस किया 5 जुलाई और फिर उसको विड्रॉ करें तो वो भी बड़ा अजीब सा लगता है, बड़ा अनप्रोफेशनल सा लगता है। तो दे कुड हैव वेटेड। इसके साथ साथ में अगर फर्स्ट जुलाई को ट्वेल्थ के एग्जाम्स हो जाते हैं तो भी आप वहां पे देखिएगा बड़े कंट्रोल्ड एटमॉस्फेयर के अंदर वो एग्जाम्स होंगे।
कंट्रोल्ड एटमॉस्फेयर से मेरे को एक बात समझ आती है। आप सबको याद है आईपीएल इंडिया में हो रहा था। आईपीएल जब हो रहा था वो बायो बबल की बात हो रही थी। आप इसे बहुत कम लोगों को पता होगा बायो बबल के बारे में। बायो बबल से मतलब है कि बहुत लिमिटेड लोग ऐसे होंगे जो कि प्लेयर्स के साथ इन टच आ सकते हैं। बहुत ही आ, कम लोग ऐसे होंगे जो प्लेयर्स के अरीना तक जा सकते हैं, जिनका प्लेयर्स तक का अप्रोच होगा। बहुत सिलेक्टेड लोग होंगे जिनका बार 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 सैनिटाइजेशन किया जाता होगा, बार बार उनकी टेस्टिंग होती होगी। और सारे प्लेयर्स ऐसे थे जिनका डेली टेस्ट हो रहा था कोरोना वायरस का। कोरोना वायरस बायो बबल को भी पेनिट्रेट करके प्लेयर्स को इन्फेक्ट कर देता है और उसके बाद आईपीएल कैंसिल हो जाता है। तो हमें आ, क्या सोचना चाहिए कि क्या बहुत मामूली से प्रिकॉशंस लेके CA इंस्टीट्यूट बच्चों की जान बचा पाएगा? मेरे को लगता है नहीं, मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। जब आईपीएल का बायो बबल ब्रेक हो गया तो उसके बाद CA इंस्टीट्यूट के जो मर्जी, जितने मर्जी वो प्रिकॉशंस ले लें, हमेशा रिस्क बना रहेगा। और क्या इतना बड़ा रिस्क लेके, क्या इतना बड़ा रिस्क लेके जहाँ पे अपनी जान को खतरे में डाल के एग्जामिनेशन हॉल में जाना, क्या ये फिजिबल है? मेरे को तो इसके लिए भी एक बार सोचने का मन करता है। ये अब आई एज ए स्टूडेंट आप लोगों ने विचार बनाना है कि आप क्या ये रिस्क लेने को तैयार हैं। आप ऐसे कई स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनका CA फाइनल का एक ग्रुप बचा होगा, उनको ये लग रहा होगा यार जल्दी से एग्जाम हो, जल्दी से मैं एग्जाम दूं, जल्दी से मेरे ये ग्रुप क्लियर हो और मेरी ये जो बला अटकी हुई है सिर पे ये ख़त्म हो। लेकिन मैं आपको ये रिक्वेस्ट करूंगा कि एग्ज़ाम छः महीने बाद भी हो जाएंगे, ऐसा ना हो कि इन्फेक्शन हो जाए और जो पिछले तीन ग्रुप्स निकले हैं, तीन ग्रुप्स कौन से, इंटरमीडिएट के दो ग्रुप्स हैं, फाइनल का एक ग्रुप है, जो 75% आपकी मेहनत कामयाब हो चुकी है, ऐसा ना हो कि इन्फेक्शन की वजह से वो 75% मेहनत भी हाथ से निकल जाए। तो थोड़ा सा संभल के, थोड़ा सा ध्यान से, माहौल ऐसा नहीं है जहाँ पे हम लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होकर कोई डिसीजन ले सकें। और हमेशा ध्यान रखिएगा, बेवकूफ़ी और बहादुरी में बहुत बहुत थिन मार्जिन होता है। बहादुर बनने की इस समय कोई ज़रूरत नहीं है, बेवकूफ़ी की भी कोई ज़रूरत नहीं है। प्लीज़ समझदारी से डिसीजन लीजिए। हाँ, मैं एक बात ये सबको बोलूँगा कि please go and take vaccination. आप जितना जल्दी अपने आप को वैक्सीनेट करेंगे या करवाएंगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। यस, आई डू अंडरस्टैंड कि शॉर्टेज है, आई डू अंडरस्टैंड स्लॉट्स नहीं मिल रहे हैं। तो मैं इसी तरीके से यहाँ पे एक आपको बात बता देता हूँ। अभी कुछ टाइम पहले 22 तारीख को, 22 ऑफ मई को यहाँ पे दिल्ली के अंदर CA इंस्टीट्यूट ने एनआईआरसी ने कैंप ऑर्गेनाइज किया था, जहाँ पे इन्होंने मेंबर्स और मेंबर्स के जो परिवार वाले हैं उनको वैक्सीनेट किया है। और अब दूसरा कैंप इसी प्रकार से 27 तारीख को है। तो मैं इसी प्रकार से CA इंस्टीट्यूट को ये रिक्वेस्ट करूंगा कि वो सभी स्टूडेंट्स जो एग्जाम दे रहे हैं इस जुलाई के महीने में या for that matter latest से in the month of November, तो कुछ आप स्टेप्स लीजिए जहां पे आप इनको वैक्सीनेट कर दीजिए और वैक्सीनेट करके फिर आप इनका एग्जामिनेशन ले लीजिए, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है और मेरे ख्याल से किसी स्टूडेंट को इसमें आपत्ति भी नहीं होगी। जो स्टूडेंट्स ये फाइनल के हैं, एक ग्रुप बचा हुआ है, आपने बहुत सोच समझ के डिसीजन लेना है, बाकी सभी स्टूडेंट्स ने भी उतने ही सोच समझ के डिसीजन लेना है। मैं ये बोलूँगा कि अगर आपने वैक्सीनेशन नहीं करवाया है तो 5 जुलाई का एग्ज़ाम के बारे में एक बार दोबारा सोचिए, एग्ज़ाम फिर से हो जाएगा, लेकिन अगर इन्फेक्शन हो गया और जान खतरे में डल गई तो बहुत बहुत बुरी हालत हो जाएगी। साथ साथ में आ, क्या 5 जुलाई का एग्ज़ाम फीजिबल भी है क्या, ये हो भी पाएगा क्या, या बस एक तरह से शगुफा छोड़ दिया हमारे इस इंस्टीट्यूट ने? तो मेरे को ध्यान आता है पिछले साल भी ऐसा ही हुआ था, if I am not mistaken, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो 2 बार या शायद 3 बार इन्होंने डेट शीट दी थी और उसके बाद इवेंचुअली उसको कैंसिल ही करना पड़ा था। पिछले साल के मुकाबले में इस साल के हालत ज़्यादा ख़राब है, पिछले साल के मुकाबले में इस साल का वेरिएंट ज़्यादा इन्फेक्शियस है और अभी ये केसेस कम इस वजह से आपको लग रहे हैं क्योंकि पार्शियल लॉकडाउन है, जैसे मैंने भी पहले कहा। ऐसा ना हो कि एग्जामिनेशन के चक्कर में हम लोग कैरियर बन जाएं और फिर से वो वायरस फैलना स्टार्ट हो जाए। तो चीज़ें अभी कंट्रोल में आ रही हैं लेकिन पूरी तरीके से कंट्रोल में नहीं है, अभी भी केसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो मैं सबको बोलूँगा संभल के चलिए और CA इंस्टीट्यूट से रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ अभी भी एग्ज़ाम्स के बारे में ना सोचें, इसको पोस्टपोन करें। अगस्त के महीने में एक फिर भी वायबल सिचुएशन लगती है, लेकिन उससे पहले अभी it is too early, it is too early to take examination and think of the students जिनका वैक्सीनेशन नहीं हुआ है। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स मेंटल स्ट्रेस में भी होंगे। Uh, मेरे हिसाब से कोई घर लगभग लगभग कह रहा हूं, लगभग कोई घर ऐसा नहीं है जहां पे कोरोना का कोई ना कोई पेशेंट ना हो। कोरोना जितना मेंटल, जितना फिजिकल स्ट्रेस देके जाता है, उससे कई ज़्यादा गुना मेंटल स्ट्रेस देके जाता है और लगभग हर घर के अंदर कोरोना की दिक्कत है। तो इस मेंटल स्ट्रेस में पढ़ाई भी हो पाएगी या नहीं हो पाएगी, Revision भी हो पाएगी नहीं हो पाएगी, और फिर उसके ऊपर दोबारा से बाहर निकल के इस बात का डर कि अगर दोबारा से या अगर अभी तक इन्फेक्शन नहीं हुआ और इन्फेक्शन हो जाए तो मुसीबत बढ़ेगी।
तो यही यही मेरी एक रिक्वेस्ट, यही मेरी एक डिमांड कि प्लीज़ अभी एग्ज़ाम्स नहीं होने चाहिए। CA इंस्टीट्यूट ने पिछली बार भी दो तीन बार डेट शीट अनाउंस करी थी और उसके बाद पोस्टपोन किया था। ऐसा इस बार भी हो सकता है। मैंने ऐसा नहीं कहा कि होगा या नहीं होगा, लेकिन हो सकता है। आइडियलिस्टिकली पेपर्स तो कैंसिल करके आप नवंबर में ले लें, और अगर आपने पेपर लेने ही है, इस ये ज़िद भी है, तो थोड़ा सा और पोस्टपोन कीजिए, अगस्त एंड तक ले जाइए। जब लार्ज पॉपुलेशन हमारी वैक्सीनेट हो जाए, large number of students vaccinate हो जाए, तब आप इसके अंदर टेस्ट कंडक्ट कीजिए। एक और इसके अंदर उपाय हो सकता है कि जिस समय आप रोल नंबर्स इशू करें, जिस समय आप रोल नंबर्स इशू करें तो आप स्टूडेंट से एक अंडरटेकिंग ले कि उन्होंने वैक्सीनेशन ले लिया है, and only those students should be allowed to go and appear in the examination who have been vaccinated by one dose. मैं दोनों डोजेस की बात नहीं कर रहा, दोनों डोजेस में I do understand कि it will take three months. मैंने खुद CA इंस्टीट्यूट की तरफ से जो कैंप ऑर्गेनाइज हुआ था 22 तारीख को, उसके अंदर मैंने डोज लिया है, फर्स्ट डोज, और अब I do understand कि वो 84 डेज का गैप है और 84 डेज के गैप के बाद सेकंड डोज है, तो I don't think it will be feasible कि दोनों डोजेज हैं और तभी एग्जाम्स करें, लेकिन एटलीस्ट एक डोज हो, रिस्क एलिमेंट ड्रास्टिकली उससे कम होता है। तो कुछ ना कुछ ऐसा किया जाए जहाँ पे एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी स्टूडेंट्स को दी जाए एग्जामिनेशन करते समय, तो मेरे ख्याल से अच्छा रहेगा। These are my views. मैं चाहूँगा आप सभी स्टूडेंट्स अपने व्यूज़ दीजिए। एग्ज़ाम्स होने चाहिए, नहीं होने चाहिए, अगर हो तो कब हो, और क्या ये जो मेरा सुझाव है कि सिर्फ एग्ज़ाम्स में उन्हीं को अपेयर हो, करने दिया जाए जिन्होंने वैक्सीनेशन लिया हुआ है, मेरे ख्याल से this would be better. जिनका वैक्सीनेशन नहीं हुआ वो घर पर रहें, वो भी सेफ रहें, और जिनका वैक्सीनेशन हो गया है वो बाहर आ सकते हैं, वो थोड़ा सा they are still on the safer side. मेरे ख्याल से this can be one of the solutions जो कि हमारे गवर्नमेंट को सोचना चाहिए, CA इंस्टीट्यूट को सोचना चाहिए। दूसरा, CA इंस्टीट्यूट एक काम और भी कर सकता है, जैसे इन्होंने मेंबर्स और मेंबर्स के फैमिली मेंबर्स के लिए कैंप्स ऑर्गेनाइज करे हैं, इसी प्रकार से पूरे इंडिया के अंदर chapter wise they can organize the camps only for the students who are registered with the uh, CA Institute. Yes, I do understand ये बहुत बड़ा नंबर होगा, लगभग ये नंबर पाँच लाख या उसके आसपास की कोई फिगर होगा, बट स्टिल ये फिजिबल है, ये किया जा सकता है, this can be done. तो this is these are my two suggestions. One, vaccinate the students and then uh, call them for the examination, And two, if you are not vaccinating students, then allow only those students to appear in the examination who have been vaccinated by at least one dose. This is a request to this institute and सभी स्टूडेंट से ये, ये रिक्वेस्ट कि आप थोड़ा थोड़ा करके पढ़ते रहिए, बिल्कुल आउट ऑफ टच मत हो जाइए, बिल्कुल किताबें बंद करके साइड पे मत रख दीजिए। और हाँ, अगर मैं ये बोलूँ कि साहब आप 15 घंटे रोज़ के पढ़िए, 10 घंटे रोज़ के पढ़िए, 8 घंटे रोज़ के पढ़िए, क्योंकि डेट अनाउंस हो गई है, तो I don't think even that is feasible. लेकिन हाँ, थोड़ा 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 करके पढ़ते रहिए ताकि आप आउट ऑफ टच ना हो जाए किसी भी सब्जेक्ट के। At the same time keep yourself safe and healthy. अपने आप को बचा के रखिए, अपने परिवार वालों को बचा के रखिए, दोस्तों यारों को बचा के रखिए कोरोना से। Till the time I meet you again, bye bye and best of luck to all.